हेलो दोस्तों, welcome to Toppers Tak। Class 12th की मैथमेटिक्स में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। Class 12th में मेरे भाई आपका चल रहा था इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो पेपर में कई बार आए हैं, ठीक है। Previous year questions आए, आपके बोर्ड एग्जाम आने वाले हैं या आपके आ ही गए हैं, ठीक है। देखो मेरी प्यारी, बहुत सारे बच्चे कमेंट करते हैं, सर आप थोड़ा जल्दी जल्दी वीडियो दीजिए जिससे मेरे के इंपॉर्टेंट questions कवर हो जाएँ, ठीक है। तो देखिए बात यह है मेरे प्यारे भाई ना कि आप जितना ज़्यादा शेयर करेंगे, जितने ज़्यादा बच्चे कनेक्ट होंगे, उतना मुझे वीडियो बनाने में मज़ा आएगा, ठीक है। तो देखिए मैं आपको बताता हूँ, मैंने आपको मैट्रिसेस करा दिया है या मैट्रिक्स आप कह सकते हैं, ठीक है। इसके पहले मैंने आपको इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन करा दिया है, उसके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देख सकते हैं आप, देख रहे हैं यहाँ पर इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की सीरीज चल रही है, ठीक है। हमने आपको inverse trigonometric function, matrices, determinant, ठीक है, डिटर्मिनेंट मैंने आपको करा दिया। इसके बाद मैंने आपको करा दिया है अवकलन, ठीक है, डिफ्रेंसिएशन, अवकलन, ये चैप्टर मैंने आपको करा दिया, ठीक है मेरे प्यारे भाई। अब आपका चल रहा है आपका indefinite मतलब integration आप कह दें, समाकलन, integration, ठीक है। इसमें indefinite integration देखो, पहला लेक्चर आपका indefinite integration का हो गया, पांच क्वेश्चन हमने कराए हैं, उसमें आपको जरूर देखना चाहिए, ठीक है। फिर आज सेकंड इसमें चार पाँच पाँच छः क्वेश्चन मैं आपको कराऊंगा। तो आपके जो आपके indefinite integration है, अनिश्चित समाकलन, यहाँ पर क्या लिखा गया अनिश्चित समाकलन, आज की क्लास में अनिश्चित समाकलन खत्म हो जाएगा, ठीक है। फिर मैं आपको डेफिनेट integration कराऊंगा, निश्चित समाकलन, ठीक है मेरे प्यारे भाई। integration में दो हैं, एक indefinite integration है, एक डेफिनेट integration है। तो indefinite integration तो आज खत्म हो जाएगा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पढ़ा करके, ठीक है। इसके बाद हम पढ़ेंगे डेफिनेट integration, जो आपका निश्चित समाकलन है, उसके क्वेश्चन को हम करेंगे, दो क्लास में खत्म हो जाएगा। तो आज आपका कितना है, आपका आज हो जाएगा चौदह तारीख हो जाएगा, ठीक है। चौदह तारीख को आपका ये सब खत्म हो जाएंगे। मैं सुबह शाम करके मैं आपको लेक्चर दूंगा, दे रहा हूँ, जैसे कि आपके सारे चैप्टर्स जो है खत्म हो जाएँ, ठीक है। पंद्रह तारीख को आपको मिल जाएगा आपका किसके, डेफिनेट integration के, डेफिनेट integration के आपके क्वेश्चंस मिल जाएंगे डेफिनेट integration के। फिर मतलब आप समझ लीजिए कि इक्कीस तारीख तक, इक्कीस तारीख तक आपके जो हैं टोटल आपका जितना चैप्टर आपके बच रहे हैं, चार पांच चैप्टर आपके बच रहे हैं आपके, वो सभी कवर हो जाएंगे। इसमें आपको कोई दिक्कत नहीं लेना, ठीक है। बस देखिए आपको करना क्या है, जैसे एक सुबह मैं आपको लेक्चर डाल दूंगा, एक शाम को डाल दूंगा, तो एक दिन में कितने हो जाएंगे, दो, एक दिन में दो लेक्चर, और दो लेक्चर में दस पंद्रह क्वेश्चन आपके हो जाएंगे, एक एक चैप्टर एक एक दिन में खत्म हो जाएगा, ठीक है। तो आपको मेरे प्यारे भाई शेयर करते रहें, जैसे जितना ज़्यादा व्यूज़ आएंगे ना तो उतना ज़्यादा मुझे मोटिवेशन मिलेगा, और जब व्यूज़ आते रहेंगे तो मैं आपको वीडियो डालता रहूँगा, डालता रहूँगा, जिसमें आपको कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए, ठीक है। दिक्कत इसलिए कि आप शेयर नहीं करते हैं, शेयर आप जब करेंगे तो मोटिवेशन मिलता रहेगा और मैं आपको रेगुलर वीडियो कंटेंट प्रोवाइड करा पाऊँगा, ठीक है। तो मैं आपको ये गारंटी देता हूँ कि जो मैं क्वेश्चंस आपको करा रहा हूँ, ठीक है, वो previous year questions ही हैं, दो हज़ार उन्नीस, दो हज़ार अठारह, दो हज़ार बीस में क्वेश्चंस ही आए हैं। इतने क्वेश्चन अगर आप कर ले जाते हैं तो इसी टाइप ये क्वेश्चन या इसी टाइप का कोई क्वेश्चन बन सकता है आपके पेपर में, ठीक है मेरे प्यारे भाई। तो आज हम स्टार्ट करेंगे क्वेश्चन नंबर वन, आप देख रहे हैं, ठीक, क्या कह रहा है कि सेक एक्स बटे में सेक एक्स प्लस का टेन एक्स डी एक्स, इसका आपको क्या करना है, समाकलन करना है, ठीक है मेरे प्यारे भाई। तो इसको हम पहले इरेज आइए दोस्तों क्वेश्चन नंबर वन स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर वन क्या कह रहा है कि सेक एक्स समाकलन करना है आपको sec x plus tan x का, ठीक है। देखो मेरे प्यारे भाई क्वेश्चन बहुत ही आसान है, कैसे करना है देखो आप कॉन्जुगेट कराना जानते होंगे, रैशनलाइजेशन या कॉन्जुगेट कह सकते हैं आप, ठीक है। जैसे यहाँ पर ऊपर लिखा गया है सेक एक्स बटे में, नीचे क्या आपका दिया गया है, नीचे आपका दिया गया है सेक एक्स प्लस का टेन एक्स, ये लिखा गया है क्वेश्चन आपका यही है, ठीक है। आप क्या करें कि sec x minus tan x के ऊपर नीचे गुणा करा दें, तो यहाँ पर हो जाएगा सेक एक्स माइनस का टेन एक्स, इतना आप कर सकते हैं। यहाँ पर आपका हो जाएगा सेक एक्स माइनस का टेन एक्स, ये आपका हो जाएगा डी एक्स। देखो क्या कुछ नहीं है, हर आप देखें अगर आपको कॉन्जुगेट गुणा कराना हो, रेशनलाइजेशन कराना हो, तो sec x plus tan x दिया गया है, बस सिंबल चेंज करके ऊपर नीचे ही लिख देना है, ठीक है। कोई दिक्कत यहाँ पर आपको नहीं हुई। अब आप देख रहे हैं मेरी प्यारी भाई, यहाँ पर आपका सेक एक्स दिया गया है, गुणा हो जाएगा तो क्या हो जाएगा, ब्रैकेट आप लगा लें, गुणा ना कराएं अभी, अभी आप ब्रैकेट ही लगाएं। यहाँ पर आपका हो जाएगा सेक एक्स माइनस का टेन एक्स हो गया, बटे में आपका क्या हो जाएगा, देखो a square minus b square का फॉर्मूला बन रहा है, एक ब्रैकेट में ए प्लस बी लिखा गया, एक ब्रैकेट में ए माइनस बी लिखा गया है, तो आप इसको ऐसे भी लिख सकते हैं सेक स्क्वायर एक्स माइनस का टेन स्क्वायर एक्स। इसमें आपको कोई दिक्कत हुई नहीं होगी, ठीक है, क्योंकि ये लिखा ही गया है a square minus b square का फॉर्मूला होता है कि ए प्लस का बी और ए माइनस का बी, तो यही चीज़ लिखा गया a plus b a minus b. हमने क्या लिख दिया, सेक स्क्वायर एक्स माइनस का टेन स्क्वायर एक्स। अब आप जानते हैं, आप जानते हैं कि सेक स्क्वायर एक्स माइनस का जो टेन स्क्वायर एक्स होता है वो क्या होता है मेरे प्यारे भाई, एक होता है। तो नीचे क्या हो गया आपका, एक हो गया, बचा केवल और केवल, केवल और केवल क्या बचा आपका, केवल और केवल आपका बचता है मेरे प्यारे भाई ऊपर सेक एक्स ब्रैकेट में sec x minus tan x आप गुणा करा दो, तो सेक एक्स इंटू में सेक एक्स क्या हो जाएगा, सेक स्क्वायर एक्स हो जाएगा, माइनस का यहाँ पर क्या हो जाएगा, sec x minus sec x into में टेन एक्स हो जाएगा। गुणा हो गया, गुणा कराने में कोई दिक्कत आपको हुई नहीं हुई। हमने क्या किया, सेक एक्स का सेक एक्स में कराया, सेक स्क्वायर एक्स हो गया, माइनस का सिंबल था, माइनस का सिंबल लगा दिया, सेक एक्स यहाँ पर था, टेन एक्स यहाँ पर था, तो सेक एक्स इंटू में टेन एक्स आपका हो गया, ठीक है। थोड़ा जल्दी करते हैं इससे कोई दिक्कत ना हो आपको। यहाँ पर मेरे प्यारे भैया आप जब समाकलन कराएंगे सेक स्क्वायर एक्स का समाकलन क्या होता है मेरे प्यारे भैया, आप जानते हैं टेन एक्स होता है, माइनस का सिंबल लगा, माइनस का सिंबल लगा देंगे, समाकलन कराएंगे सेक एक्स टेन एक्स का तो आपका हो जाएगा सेक एक्स सेक एक्स और ये प्लस का आपका सी हो जाएगा। ये मेरे प्यारे भैया आपका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। दो नंबर में क्वेश्चन आया था 2019 के पेपर में, ठीक है। देखो जल्दी करा रहा हूँ जिससे कि कई क्वेश्चंस हो जाएँ, ठीक है, और कम समय में ज़्यादा क्वेश्चंस हो जाएं। तो क्वेश्चन का फॉर्मेट ये रहेगा, अगर आपको नहीं समझ में आया तो एक बार पीछे करके देख सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत आपको नहीं होनी चाहिए, ठीक है मेरे प्यारे भाई। तो इसको आप नोट कर सकते। देखो पहले मैंने क्वेश्चंस कराए जितने चैप्टर को बहुत स्लो स्लो मैंने आपको बताया, ठीक है। तो अब देखो पेपर जैसे नज़दीक आ रहे हैं तो हमको क्वेश्चन नंबर आप क्वेश्चन भी बढ़ाने पड़ेंगे, जल्दी जल्दी कराने भी पड़ेंगे, ठीक है। तो जितने ज़्यादा बच्चे कनेक्ट हो पाएंगे उतना मोटिवेशन मिलेगा। तो आप शेयर करते रहें, अगर आप चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करते रहें, ठीक है। तो इसको आप नोट कर लें पहले।
आइए मेरे प्यारे भाई क्वेश्चन नंबर टू स्टार्ट करते हैं। कई बार ये पेपर में आए मेरे प्यारे भाई, इंपॉर्टेंट आप लगा सकते हैं, कई बार पेपर में आए, ठीक है। क्वेश्चन कह रहा है कि x square tan inverse x cube बटे में वन प्लस एक्स की पावर सिक्स डी एक्स को आपको क्या करना है, सॉल्व करना है, हल करना है, समाकलन करना है, ठीक है मेरे प्यारे भाई। देखो क्वेश्चन बहुत ही आसान है। क्वेश्चन आपको देख करके एक चीज़ समझ में आई होगी कि यहाँ पर लिखा गया टेन इनवर्स एक्स की पावर थ्री, ठीक है, यहाँ पर क्या लिखा गया एक्स की पावर टू, यहाँ पर लिखा गया वन प्लस एक्स की पावर सिक्स। तो आप क्या करें मेरे भाई, तुरंत आप कर लें लेट, मान लें कि टी बराबर आपको मान लेना है टेन इनवर्स एक्स की पावर थ्री, ठीक है। आप इसका क्या करें, डिफ्रेंशिएट करेंगे, जब डी टी अपॉन में डी एक्स क्या हो जाएगा, ये टेन इनवर्स एक्स का डिफ्रेंशिएशन क्या होता है, वन अपॉन में वन प्लस का एक्स स्क्वायर। तो एक्स की जगह क्या है, एक्स की पावर थ्री है, तो एक्स की पावर थ्री का स्क्वायर हो जाएगा, और एक्स की पावर थ्री के स्क्वायर को आप क्या लिख सकते हैं, एक्स की पावर सिक्स लिख सकते हैं। तीन दूना कितना हो जाएगा, छः, तो इसको आप एक्स की पावर सिक्स भी लिख सकते हैं, कोई दिक्कत इसमें नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है ना। लेकिन दिक्कत ये है कि अब एक्स की पावर थ्री का भी डिफ्रेंशिएट करना पड़ेगा, तो तीन आगे आएगा और पावर में से एक कम हो जाएगा, तो ये हो जाएगा आपका दो, तो तीन एक्स स्क्वायर यहाँ पर आपका हो गया, ठीक है मेरे प्यारे भी, आप कहेंगे जी बिल्कुल है। तो ये हो गया डी टी। अच्छा तीन को आप यहाँ पर लेकर आए तो क्या हो जाएगा, डी टी बटे में तीन हो जाएगा, और यहाँ पर आप देख रहे हैं यहाँ पर आपका एक्स स्क्वायर है, नीचे आपका बचेगा वन प्लस एक्स की पावर सिक्स, और ये डी एक्स को उधर लेकर जाएंगे तो क्या हो जाएगा, डी एक्स हो जाएगा। हमने कांस्टेंट टर्म को हम क्या डी टी के नीचे ले आए और एक्स वाले जो टर्म थे हम एक्स के पास भेज दिया, तो डी एक्स भी एक्स था तो हमने एक्स के पास भेज दिया। अब आप देख रहे हैं मेरे प्यारे भाई, आप देख रहे हैं कि एक्स स्क्वायर, एक्स स्क्वायर बटे में वन प्लस एक्स की पावर सिक्स और गुणे में डी एक्स, ये टोटल क्या हो गया, देखो एक्स स्क्वायर बटे में वन प्लस एक्स की पावर सिक्स इंटू में डी एक्स, ये हो गया डी टी बटे में तीन। तो एक बात बताओ, इस टोटल की जगह हम क्या लिख सकते हैं, डी टी और बटे में तीन को हम एक बटे तीन आगे लिख लें, कोई दिक्कत होगा नहीं। क्या बचता है आपका, आपका ऊपर केवल और केवल बचता है टेन इनवर्स एक्स की पावर थ्री, और टेन इनवर्स एक्स की पावर थ्री को हमने क्या लेट किया, टी लेट किया, तो इसको आप केवल लिख सकते हैं टी इंटू में डी टी। यहाँ तक कोई दिक्कत तो आपको हुई नहीं होनी चाहिए, ठीक है। हमने टी बराबर टेन इनवर्स एक्स की पावर थ्री लिख लिया, डिफ्रेंशिएट कर दिया, जो हमारा कांस्टेंट टर्म था उसको हम टी के पास भेज दिया और एक्स वाले को एक तरफ कर लिया, और इतने टोटल को हम क्या लिख सकते हैं, डी टी बटे में तीन, तो एक बटे तीन हमने आगे ले लिया, और टेन इनवर्स एक्स की पावर थ्री था इसको हमने टी, टी आपका था तो टी हमने लिख दिया, ठीक है। अब हम क्या कर सकते हैं, देखो एक बटे तीन तो आपका ऐसे रहेगा, टी डी टी समाकलन करेंगे तो क्या होगा, टी की इस पावर टू बटे में दो हो जाएगा। तो देखो यहाँ पर प्लस का सी भी लिखेंगे, एक कांस्टेंट टर्म जोड़ देंगे प्लस का सी, तो ये आपका हो गया एक बटे में छः, एक बटे में छः, तीन दो नहीं छः हो गया, और टी हमने लेट किया था tan inverse, tan inverse x की पावर थ्री का ये हो जाएगा होल स्क्वायर, और ये हो जाएगा प्लस का सी, ये हो जाएगा मेरे प्यारे भाई आपका आंसर, ठीक है मेरे प्यारे भाई। क्वेश्चन बहुत ही आसान है, बस आपको लॉजिक केवल लगाते रहना है बस, ठीक है। तो इसको आप नोट कर लें।
देखिए दोस्तों, ये क्वेश्चन आपको क्वेश्चन नंबर तीन देखना है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर तीन देखो, मैं आपको बताता हूँ, अगर अगर आपको क्वेश्चन के तरीके पता है कैसे सॉल्व किए जाएंगे तो क्वेश्चन सॉल्व हो पाएगा। मतलब आप, अगर आपने अनिश्चित समाकलन पूरा अच्छे से पढ़ा है ना तो क्वेश्चन सॉल्व हो पाएगा। जो दो जो क्लियरिटी है मैं उसको बता दे रहा हूँ, ठीक है। आपको क्वेश्चन पर फोकस करना है। अब हर एक चीज़ तो आपको नहीं बताई जा सकती क्योंकि इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का मतलब आपको पता है कि हाँ ये चीज़ें लग रही हैं, आपको केवल क्वेश्चन देखना, हाँ इसको सॉल्व कर लेना, ठीक है। अब हर एक कॉन्सेप्ट तो आपको यहाँ पर नहीं बताया जा सकता ना प्यारे मेरे प्यारे भाई, मैंने आपको पहले पढ़ा रखा था, मतलब जितने क्वेश्चन मैंने मतलब जितने जितने चैप्टर आपके हैं वो पहले ही मैंने पढ़ा रखा है, पूरा सीक्वेंस से एन सी ई आर टी पूरा ख़त्म किया, ठीक है। लेकिन अब ये इंपॉर्टेंट का क्वेश्चन है तो आप इंपॉर्टेंट की तरह पढ़ें, ठीक है। हर एक चीज़ मैं आपको नहीं बता सकता यहाँ पर एक्सप्लेन करके, जो चीज़ें देखो जो चीज़ें क्लियरिटी हैं वो मैं बता देता हूँ, ठीक है। अगर आपका मन है तो आप देखें, नहीं मन है तो आप क्या किया जा सकता है, ठीक है। अब ये भी मैंने इसे कह सकता हूँ कि हमारे पुराने lectures आप देखो वो टाइम वेस्टेड है केवल, ठीक है। मैं इतना समझ के चलता हूँ कि आपको थोड़ा बहुत तो बेसिक नॉलेज आपको समाकलन में होगा ही, ठीक है। तो आइए सॉल्व करते हैं मेरे प्यारे भी। समाकलन ई की पावर एक्स, वन प्लस ई की पावर एक्स, टू प्लस ई की पावर एक्स डी एक्स है, ठीक है। देखो क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए आपको ना बहुत अच्छी तरीके से पता होना चाहिए, ठीक है। लेकिन कर कर क्या पाएंगे अब हम, देखो करेंगे ये कि ई की पावर एक्स को आप ऐसे छोड़ दें। देखो यहाँ पर वन प्लस ई की पावर एक्स मिल रहा है, यहाँ पर ई की पावर एक्स मिल रहा है, यहाँ पर लेकिन दो मिल रहा है ना। तो करते क्या है कि वन प्लस ई की पावर एक्स ऐसे छोड़ दो, इसे छोड़ दिया, ठीक है। अच्छा ये जो दो है इसको आप ऐसे लिख सकते हैं वन प्लस ई की पावर एक्स और प्लस का एक, ऐसे लिख सकते हो। बताओ ये अगर इतना कर पाते हो ना तो बहुत अच्छी बात है। देखो एक एक जोड़ देंगे फिर दो हो जाएगा, दो प्लस ई की पावर एक्स हो जाएगा, कोई दिक्कत हुआ? हमने दो हमने दो को क्या लिख दिया, वन प्लस ई की पावर एक्स लिख दिया और वन लिख दिया, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। अब आप क्या करें ना, मान लें, माना t बराबर वन प्लस ई की पावर एक्स को आप टी लेट कर लें, ठीक है। अब आप इसका क्या करेंगे, अवकलन करेंगे, डी टी अपॉन में डी एक्स हो जाएगा, ये वन क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, ई की पावर एक्स का क्या हो जाएगा, ई की पावर एक्स ही होगा, है भाई। अब आप क्या करेंगे, डी टी इधर ही रहने दें, ई की पावर एक्स हो गया, डी एक्स को उधर भेजेंगे क्या हो जाएगा, डी एक्स हो जाएगा, ई की पावर एक्स डी एक्स हो जाएगा। तो आप देख रहे हैं ई की पावर एक्स डी एक्स, ई की पावर एक्स डी एक्स क्या हो जाएगा, इसके जगह, इसके जगह आपका हो जाएगा मेरे प्यारे भाई डी टी, यही तो होगा, यहाँ पर कोई दिक्कत नहीं है। बटे में मेरे प्यारे भाई हमने क्या किया कि वन प्लस ई की पावर एक्स को हमने क्या लिख लिया, टी लिख दिया, तो टी लिख देते हैं यहाँ पर। वन प्लस ई की पावर एक्स को हम क्या लिख देते हैं, टी लिख देते हैं। यहाँ पर भी बात वही है, वन प्लस ई की पावर एक्स को क्या लिखेंगे, टी लिखेंगे, लेकिन टी प्लस का वन, क्योंकि हम इतने की जगह टी लिख पाएंगे ना, प्लस का वन तो ऐसे रहेगा तो प्लस का वन लिख देते हैं। अब इसका आपको समाकलन करना है, अगर अब आप समाकलन कर पाएंगे तो बहुत अच्छी बात है। देखो होगा क्या कि वन अपॉन में इस तरह से लिखा गया है टी, टी प्लस का वन होता क्या है कि ए बटे में टी लिखेंगे प्लस का बी बटे में टी प्लस का वन लिखेंगे, ठीक है मेरे प्यारे भाई। इसी तरह समाकलन होगा। तो यहाँ पर क्या होगा, यहाँ पर वन बच, यहाँ पर वन बचेगा, यहाँ पर क्या हो जाएगा ए टी प्लस का वन प्लस का बी इंटू में टी, ये टी से ये टी कैंसिल हो जाएगा, टी प्लस वन से टी प्लस वन यहाँ से कैंसिल हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पर कोई दिक्कत, तो वन बराबर क्या हो जाएगा, देखो ये हो जाएगा आपका ए टी प्लस का ए कम ए प्लस का ये हो जाएगा आपका बी टी। तो एक बराबर ये आपका हो गया ए प्लस बी इंटू में आपका टी हो जाएगा प्लस का ए हो जाएगा। तो कांस्टेंट को एक साथ ले लो, चर वाले को एक साथ ले लो, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख पा रहे हैं मेरे प्यारे भाई कि यहाँ पर कोई चर पद नहीं है, तो मतलब ए प्लस बी बराबर कितना हो जाएगा, एक सेकंड, तो आपका ए प्लस बी बराबर हो जाएगा, ए प्लस बी बराबर कितना हो जाएगा मेरे प्यारे भाई, जीरो। ए प्लस बी बराबर कितना हो जाएगा, जीरो, और ए बराबर कितना हो जाएगा, ए बराबर आपका हो जाएगा एक। ए किसके बराबर है, एक के बराबर है। ए प्लस बी किसके बराबर है, जीरो के बराबर हो जाएगा। तो अगर ए बराबर एक है तो यहाँ पर आप एक रखेंगे तो उधर जाए कितना हो जाएगा, माइनस, तो बी बराबर कितना हो गया, माइनस का एक, ए बराबर एक हो गया, बी बराबर माइनस का एक हो गया, ठीक है, कोई दिक्कत है। अब यहाँ पर आप रखेंगे, यहाँ पर जब आप रखेंगे तो समाकलन आपने किसका करना है, डी एक्स बटे में टी टी प्लस वन का, इसी का आपको समाकलन करना है, टी टी प्लस का वन, और इसको हमने क्या लिखा था, ए बटे में टी प्लस बी बटे में टी प्लस का वन। तो ए बराबर कितना आ गया, एक आ गया। तो समाकलन का सिंबल है क्योंकि आप समाकलन कर रहे हैं, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा बटे में क्या हो जाएगा, टी हो जाएगा। अब आप देख रहे हैं जब बी की जगह आप रखेंगे माइनस का तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, माइनस, तो आप माइनस पहले ही लगा लें, और एक बटे में यहाँ पर क्या हो जाएगा, टी प्लस का वन हो जाएगा। यहाँ पर कोई दिक्कत आपको नहीं होगी, ठीक है मेरे प्यारे भाई। अब देखिए समाकलन इसका करना है तो वन बाई टी का क्या होता है, लॉग टी, तो यहाँ पर हो जाएगा आपका लॉग टी माइनस का वन बाई टी यहाँ पर भी है तो लॉग यहाँ पर क्या हो जाएगा, लॉग टी प्लस का वन, क्योंकि एक्स की जगह क्या है, टी प्लस का वन है, तो यहाँ पर भी क्या हो जाएगा, लॉग टी प्लस का वन। अब आप देख रहे हैं लॉग एम माइनस का लॉग एन क्या होता है, लॉग एम बाई एन, तो ये हो जाएगा आपका लॉग एम मतलब टी बटे में एन मतलब टी प्लस का वन। अब मेरे प्यारे भाई प्लस का सी भी आप यहाँ पर लगा सकते हैं, यहाँ पर भी प्लस सी लगा दें, ठीक है। अब आप देख रहे हैं टी आपने क्या लेट किया था, टी लेट किया था one plus e x, one plus e की पावर एक्स, तो ये हो जाएगा आपका लॉग, लॉग यहाँ पर मॉड भी लगा लें, मॉड ऑफ, ठीक है, टी क्या हो जाएगा वन प्लस ई की पावर एक्स, वन प्लस ई की पावर एक्स बटे में देखो टी यहाँ पर है आपका टी वन प्लस ई की पावर एक्स प्लस का वन, तो एक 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 क्या हो जाएगा, दो हो जाएगा, दो प्लस ई की पावर एक्स हो जाएगा और प्लस का एक कांस्टेंट सी जोड़ देंगे, ये आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है। आपको यही अगर ये वाला समाकलन करना आता है तो आप समाकलन कर सकते हैं, ठीक है मेरे प्यारे भाई। अब देखिए आपके एन सी ई आर टी में ना पूरी तरीके से वन बाई वन सीक्वेंस से आपको कराया गया था, ठीक है, लेकिन अब देखो बेसिक चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। अगर आप इसका समाकलन कर ले जाते हैं, हमने पढ़ाया भी था वहाँ पर डी एक्स बटे में अगर x minus a x minus b इस तरह से लिखा गया है तो आप इसको तोड़ेंगे ए बटे में x minus a plus b बटे में एक्स माइनस बी, तो अब इस तरह से क्वेश्चन को सॉल्व किया था। लेकिन अब क्वेश्चन में जब आएगा तो आपको पता हो जाना चाहिए कि अब यहाँ पर कौन सा समाकलन लगने वाला है, ठीक है, तो इसको आप नोट कर लें।
आइए दोस्तों क्वेश्चन नंबर चार स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर चार क्या कह रहा है, डी एक्स अपॉन में एक्स लॉग एक्स माइनस का वन लॉग एक्स प्लस का वन, ठीक है, का माने आपको क्या करना है, मतलब समाकलन आपको करना है, ठीक है। बेसिकली देखो मेरे प्यारे क्वेश्चन बहुत ही आसान है, क्वेश्चन बहुत ही आसान है, बस आपको क्या करना है, देखो यहाँ पर एक्स दिख रहा है, यहाँ पर लॉग एक्स लॉग एक्स, तो आपको लॉग एक्स पकड़ना है। लॉग एक्स का समाकलन के, लॉग एक्स का आपको अवकलन क्या होता है, वन बाई एक्स होता है। यहाँ पर देखो वन बाई एक्स, तो आप क्या करें, मान लें, माना टी बराबर लॉग एक्स, माना टी बराबर लॉग एक्स, तो आप इसका क्या करेंगे, अवकलन करेंगे, तो डी टी अपॉन में क्या हो जाएगा, डी एक्स हो जाएगा, लॉग एक्स का क्या हो जाएगा, वन बटे एक्स हो जाएगा, ठीक है मेरे प्यारे भाई। डी टी को आप इधर छोड़ें, डी एक्स का मल्टीप्लाई कराएंगे तो क्या हो जाएगा, डी एक्स बटे में एक्स हो जाएगा। तो आप देख रहे हैं डी एक्स बटे में एक्स को हम क्या लिखेंगे, डी एक्स बटे में एक्स को लिखेंगे डी टी, तो समाकलन का सिंबल लगाएंगे, ऊपर हो जाएगा डी टी, नीचे क्या आपका हो जाएगा लॉग एक्स माइनस का वन, तो लॉग एक्स को क्या हमने लेट किया, टी लेट किया है, तो टी माइनस का वन हो जाएगा, यहाँ पर भी वही हो जाएगा, टी प्लस का वन हो जाएगा, क्योंकि लॉग एक्स बराबर क्या है, टी है, टी प्लस का वन। अब इसी का समाकलन कैसे करना पड़ेगा, जैसे अभी हमने पिछले क्वेश्चन में किया था, आंशिक भिन्नों द्वारा समाकलन, integration बाई पार्शियल फ्रैक्शन, ठीक है। तो चीज़ें आपको समझनी चाहिए, ठीक है मेरी प्यारी। तो इसको हम कैसे लिख सकते हैं, इसको आप लिखेंगे ए अपॉन में टी माइनस का वन प्लस बी बटे में टी प्लस का वन। अब कैसे हो पाएगा, हो ऐसे पाएगा, तो ये आप लिखेंगे एक बराबर, यहाँ पर क्या केवल डी टी का कॉफिशिएंट कितना, एक ही है, तो एक होगा, एक बराबर क्या हो जाएगा ए गुणे में, ये कैंसिल होगा, बचेगा आपका टी प्लस का वन, टी प्लस का वन बचा, और प्लस का सिंबल लगाएंगे, बीच में प्लस का सिंबल है तो बी हो जाएगा, टी प्लस वन से टी प्लस वन कैंसिल हो जाएगा, क्या बचेगा आपका टी माइनस का वन बचेगा, ठीक है मेरे प्यारे भाई। यहाँ पर आपका केवल एक भाई एक है, यहाँ पर आप देखेंगे तो यहाँ पर हो जाएगा ए टी प्लस का ए इंटू में एक, तो आपका हो जाएगा बी, सॉरी ए होगा क्योंकि ए है ना आगे, यहाँ पर आपका हो जाएगा ए, बी का गुणा कराएंगे तो ये आपका हो जाएगा प्लस यहाँ पर बी टी और माइनस का बी, तो अब ए के बराबर यहाँ पर आपका हो जाएगा ए टी प्लस का बी टी, मतलब आपका हो जाएगा ए प्लस बी इंटू में टी हो जाएगा, टी को आप बाहर ले लें, और प्लस का यहाँ पर क्या हो जाएगा ए माइनस का बी। अब आप देख रहे हैं टी के साथ आगे कुछ नहीं है, तो इसका मतलब ए प्लस बी इंटू में टी क्या हो जाएगा, मतलब ए प्लस का बी बराबर कांस्टेंट, मतलब कॉफिशिएंट आप लेंगे तो ए प्लस बी किसके बराबर, जीरो के बराबर, और ए माइनस बी किसके बराबर हो जाएगा, एक के बराबर हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पर ये क्या है, ये चर पद है, ये अचर पद है, तो चर पद का इक्वल किधर कोई टर्म है नहीं है, तो ए प्लस बी किसके बराबर हो जाएगा, जीरो के बराबर हो जाएगा। अचर पद के बराबर है एक, तो ए माइनस बी किसके बराबर हो जाएगा, एक के बराबर हो जाएगा। दोनों समीकरणों को आप क्या करें, जोड़ दें, तो यहाँ पर समीकरण नंबर एक मान लें, इसको समीकरण नंबर दो मान लें, तो आप लिखें एक प्लस का दो, तो ए प्लस बी बराबर क्या हो जाएगा, जीरो, और ए माइनस बी बराबर क्या हो जाएगा, एक, जोड़ेंगे तो plus minus cancel, two A बराबर किसके, एक, तो ए बराबर कितना हो जाएगा, आधा, एक बटे में दो। पुट इन फर्स्ट, पुट इन, पहले समीकरण में आप रख दें, पहले समीकरण में जब आप रखेंगे तो ए की जगह एक बटे दो प्लस का बी बराबर जीरो, तो एक बटे दो इक्वल को हो जाएगा इस किसमें हो जाएगा माइनस का, तो बी बराबर कितना हो जाएगा आपका माइनस का एक बटे में दो, तो ए बराबर आपका आ गया एक बटे में दो, बी बराबर आपका आ गया माइनस का एक बटे में दो, ठीक है। तो आप ए की जगह क्या रखेंगे, एक बटे दो रखेंगे, तो एक बटे दो आगे लिख सकते हैं ना, अच्छा ऐसा रहने दो, अभी कोई दिक्कत नहीं है। अब देखो जब आप इसका समाकलन करेंगे, ठीक है, तो आप जब इसका समाकलन करेंगे मेरे प्यारे भाई, तो ये आपका एक बटे में दो हो जाएगा, क्या हो जाएगा एक बटे में दो, ठीक बात है। हम्म, क्या कर सकते हैं, ए की जगह लिखो, ये आपका एक बटे में दो हो जाएगा, एक बटे में दो, यहाँ पर क्या हो जाएगा टी माइनस का वन। यहाँ पर आप देखेंगे बी की जगह रखेंगे माइनस का एक बटे में दो, तो यहाँ पर प्लस है तो यहाँ पर क्या हो जाएगा माइनस का, माइनस का एक बटे में दो, और यहाँ पर क्या हो जाएगा टी प्लस का वन, ये आपका हो जाएगा। आप कहेंगे जी बिल्कुल हो जाएगा, ब्रैकेट लगा लें, यहाँ पर क्या हो जाएगा आपका डी टी, समाकलन कर रहे हैं, ठीक है, डी टी हो गया। मेरे प्यारे भैया आप देख रहे हैं यहाँ पर भी एक बटे में दो, यहाँ पर भी एक बटे में दो, तो एक बटे दो आप कॉमन ले लें, तो यहाँ पर आपका हो गया एक बटे में दो। क्या बचता है आपका, आपका बचता है वन बाई टी माइनस का वन माइनस का वन बाई टी प्लस का वन, और यहाँ पर क्या हो जाएगा ब्रैकेट के बाहर आप लिख लें डी टी। अब आप देख रहे हैं एक बटे दो यहाँ पर बचा, एक बटे में टी क्या होता है लॉग टी होता है, तो लॉग टी की जगह क्या हो जाएगा टी माइनस का वन हो जाएगा, वन बाई टी क्या होता है लॉग टी होता है, तो लॉग टी प्लस का वन हो जाएगा। I is equals to आप लगा सकते हैं आई वगैरह, ठीक है। अब आप देख पा रहे हैं ब्रैकेट लगाएँ क्योंकि एक बटे दो आपने बाहर लिया था दोनों से ना, तो आई बराबर क्या हो जाएगा आपका ये एक बटे में दो लॉग एम माइनस का एन क्या होता है लॉग एम बाई एन, मतलब टी माइनस का वन बटे में टी प्लस का वन, मॉडुलस में आप लिख लें, ठीक है मेरे प्यारे भाई। तो आप देख रहे हैं आई बराबर क्या हो जाएगा एक बटे में दो हो गया लॉग टी माइनस का वन टी प्लस का वन, टी आपने माना था लॉग एक्स प्लस का वन बटे में लॉग एक्स माइनस का वन, क्या हो गया लॉग एक्स माइनस का वन और प्लस का सी। ये मेरे भाई आपका क्या हो गया आंसर हो गया, ठीक है मेरे प्यारे भाई। क्वेश्चन यार बहुत आसान है, बस आपको लॉजिक लगाना है, क्वेश्चन समझना है, माइंड को आपने क्या करना है बहुत ही अच्छा बनाना है, ठीक है, कचरे की तरह नहीं यूज करना है, मतलब एक शार्प माइंडेड की तरह क्वेश्चन आप लगाएंगे तो आप क्वेश्चन को सॉल्व कर पाएंगे, ठीक है। इस क्वेश्चन में केवल देखो, इस क्वेश्चन में और पहले क्वेश्चन में अगर आप ये समझ पाए कि इसमें पार्शियल फ्रैक्शन लगेगा, आंशिक भिन्नों द्वारा समाकलन होगा, तो बहुत ही आसान बात है, हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। ए बी की वैल्यू निकालो, ए बी की जगह रख दो, समाकलन कर दो, काम खत्म, ठीक है मेरे प्यारे भाई। तो इसको आप नोट कर लें।
आइए दोस्तों क्वेश्चन नंबर पाँच और छः आपके लिए क्या रहेगा, होमवर्क रहेगा, ठीक है मेरे प्यारे भी, होमवर्क रहेगा। देखो ये क्वेश्चन मैं आपको बता देता हूँ, integration by parts, integration by part, integration by parts के अकॉर्डिंग लगेगा, जिसे आप हिंदी में कहते हैं खंडसा समाकलन, ठीक है, खंडसा समाकलन इस पर लगेगा, मतलब I L A T E, I L के अकॉर्डिंग ये क्वेश्चन सॉल्व होगा, ठीक है मेरे प्यारे भाई। Inverse function, logarithmic function, algebraic function, trigonometric function, exponential function, ठीक है मेरे प्यारे भाई। तो आप इस तरह से सॉल्व कर सकते हैं। क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है, दो नंबर में क्वेश्चन दोनों आए हैं, ठीक है, और कई बार पेपर में ये क्वेश्चन आते हैं। तो आज के लिए मेरे प्यारे भाई बस इतना ही रहता है। इसके आगे क्वेश्चन हम मतलब अब देखो अभी जो आपका है अनिश्चित समाकलन, ठीक है, इस पर क्वेश्चन नहीं करेंगे, अब हम करेंगे निश्चित समाकलन पे। कई क्वेश्चन मैं करा दूंगा, जिस जो क्वेश्चन आपके निश्चित समाकलन के फिक्स है कि वही क्वेश्चन आएगा, इसमें दिक्कत कोई नहीं है, ठीक है। तो आज के लिए मेरे प्यारे भाई बस इतना ही रहता है। अगर आपको और क्वेश्चन चाहिए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना, ठीक है, और चैनल पर बने रहना। इसके मतलब पेपर के आपके पहले तक मैंने सभी क्वेश्चन अगर आप मतलब सभी चैप्टर के आपको क्वेश्चन कराऊंगा, ठीक है, तो इसमें कोई दिक्कत आपको नहीं लेना। तो आज के लिए बस इतना ही। Thank you so much for watching, please subscribe the channel and press the bell icon for notification. I will meet you next session. Thank you मेरे प्यारे भाई।